गर्भवती महिला की गला घोटकर हत्या करने के मामले में पुलिस ने सफलता हासिल की है। मर्डर मामले में मृतक महिला के सैनिक पति को गिरफ्तार किया गया है। पुलिस के अनुसार आर्मी के जवान गुलशन अपनी पत्नी पर किसी अन्य के साथ अवैध संबंध होने का शक करता था। आरोपी पति अपनी पत्नी ज्योति की हत्या करने के लिए एक महीने से योजना बना रहा था। आरोपी ने हत्या में इस्तेमाल चाकू को मुरादाबाद उत्तर प्रदेश से खरीदा था। आरोपी सैनिक गुलशन के परिवार के तीन लोगों पर भी दहेज का मामला दर्ज किया हुआ है। फिलहाल पुलिस ने आरोपी महिला के सैनिक पति को कोर्ट में पेश किया है।
हाँ, ये जो सैनिक है आर्मी में नौकरी करता है, क्लर्क की नौकरी करता है और ये Gohana में रहता है। नाम है इसका गुलशन। इसकी शादी हुई है रोहतक में ज्योति के साथ। दिसंबर में पंद्रह दिसंबर दो हज़ार बीस को शादी हुई थी। इसके बताए अनुसार ये अपनी पत्नी के चरित्र पर संदेह करता था और इसी कारण इसने इस घटना को अंजाम दिया है।
सर, जो हत्या में प्रयोग हुआ कि कहाँ से इन चाकू को लिया था और कब से इन्होंने हत्या की प्लानिंग बनाई थी?
ये इसके बताए अनुसार पाँच तारीख को, अभी इसी महीने पाँच तारीख को छुट्टी पर आया है और आते हुए रास्ते में मुरादाबाद मुरादाबाद से इसने चाकू को परचेज करना बताया है और पहले इसने अपनी प्लानिंग बनाई हुई थी कि मैंने पत्नी की हत्या करनी।
सर, जो गर्भवती थी वो क्या अभी उसका कंफर्म हुआ कि गर्भवती है अभी?
हाँ, पोस्टमार्टम रिपोर्ट में प्रेगनेंसी की रिपोर्ट आई, प्रेग्नेंट थी वो।
तो सर, इसके अलावा और कितने लोगों को मुकदमा दर्ज करा?
गुलशन के मदर, फादर और गुलशन का छोटा भाई विकास, इन चार के खिलाफ कंप्लेंट आई थी। चारों के खिलाफ अभियोग अंकित है। गुलशन को हमने गिरफ्तार कर लिया है। आज कोर्ट में पेश करेंगे और इसके कब्जे से जो भी सबूत होंगे वो रिकवर करेंगे।
सर, जो इस वो थी बात थी कि इसने जो हत्या करने के बाद किन किन लोगों को फ़ोन करके बताया कि मैंने इस अंजाम दिया?
मृतका ज्योति है, इसके फादर के बताए अनुसार और इसके बताए अनुसार इसने फ़ोन किया था कि ये बेहोश हो गई है। उसके बाद इसने स्विच ऑफ कर दिया।
आपको बता दें कि Gohana में रोहतक पानीपत नेशनल हाईवे पर गांव माहरा के पास एक गर्भवती महिला की गला रेतकर हत्या करने का मामला सामने आया था। हत्या के बाद उसका शव Gohana के गांव माहरा के पास से गुजर रही ड्रेन नंबर आठ में फेंक दिया गया था। परिजनों के अनुसार महिला सुबह ही अपने पति के साथ मायके से आई थी। महिला के पिता का आरोप था कि उसकी बेटी की हत्या उसके पति गुलशन ने की है। इसी आधार पर पुलिस ने महिला के पति को गिरफ्तार कर लिया है। आज आरोपी को कोर्ट में पेश कर पुलिस रिमांड लिया जाएगा ताकि हत्या में इस्तेमाल सबूत इकट्ठे किए जा सकें। Gohana से सुनील जिंदल, पंजाब केसरी टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।